Hello everyone, welcome to our another video on Knowledge Bytes. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण कंसेप्ट, राइट, कि जब भी पानी किसी सरफेस पे गिरता है तो उतना पोर्शन जो गीला होता है वो डार्क क्यों दिखने लगता है आपको, ठीक है। तो इसके पीछे क्या कंसेप्ट है वो हम डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में। Let's start. ये देखिए, ये आपको शर्ट दिख रही है, ठीक है, इस पे देखिए ये पानी गिरा हुआ है, इसकी वजह से इतना पोर्शन आपको बाकी पोर्शन से डार्क दिख रहा है। अगर आप एक और इमेज देखें, जैसे फर्श पे ये जो पानी गिरा हुआ है, यहाँ पे भी देखिए इतना पोर्शन डार्क दिख रहा है एज़ कंपेयर टू जो बाकी रीजन है। एक और देख लेते हैं हम, ये देखिए दीवार पे कई बार आपने देखा होगा अगर पानी गिर जाता है तो वहाँ पे भी इस तरीके से डार्क दिखने लगता है बाकी रीजन के कंपैरिजन में। तो ये क्यों होता है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो ये, ये डिस्कस करने से पहले हमें ये जानना होगा कि कोई भी चीज़ जिस कलर की दिख रही है वो एक्चुअली में उस कलर की क्यों दिख रही है। जैसे कि आप ये शर्ट यहाँ पे देख रहे हो तो ये शर्ट ब्लू ही क्यों दिख रही है आपको, ठीक है, किसी और कलर की क्यों नहीं दिखती है, हम ब्लू ही क्यों दिख रही है। तो इसके पीछे का पहले हम कंसेप्ट जानते हैं, फिर हम अपने आ, जो हम आ, कि उस वाले कंसेप्ट पे जाएंगे, राइट। तो ये देखिए, ये समझने के लिए सबसे पहले आपको समझना होगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम क्या होता है, जो लाइट होती है वो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो वेव्स होती हैं, ठीक है, वो बहुत सारी रेज से मिलके या वेव से मिलके बनती हैं, जैसे कि radio waves, infrared, ultraviolet, X-rays और गामा रेज, ठीक है, और वो सब अलग-अलग वेवलेंथ के रीजन में लाई करती हैं। इसी तरह से जो विजिबल लाइट होती है जो कि हमको दिखती है, ठीक है, वो किस रेंज में लाई करती है, उस विजिबल लाइट की वेवलेंथ क्या होती है, वो होती है 400 नैनोमीटर से लेके 700 नैनोमीटर। और जो तुम्हारा ब्लू जो वायलेट वाला जो सबसे किनारे होता है उसकी वेवलेंथ होती है 400 नैनोमीटर, और जो रेड वाला कलर होता है उसकी वेवलेंथ होती है 700 मीटर, सॉरी 700 नैनोमीटर, ठीक है। अब ये देखिए, जब को, जब लाइट, जब जो लाइट फ्रॉम सोर्स होती है वो आपके शर्ट पे पड़ती है, ये आपका, आप मान लीजिए कि आपकी जो ब्लू सरफेस है शर्ट का, उसके ऊपर जब ये आपके आ, ये लाइट पड़ती है तो क्या होती है कि लाइट रिफ्लेक्ट करती है, ठीक है, लाइट वेव्स। अब यहाँ पे क्या होता है कि जो लाइट वेव्स होती हैं विजिबल लाइट की, जो डिफरेंट वेवलेंथ्स की जो आ, आ, जो लाइट होती हैं, ठीक है, वेव्स होती हैं लाइट वेव्स, वो क्या होता है कि ये जो सरफेस होता है ये एब्जॉर्व कर लेता है, लेकिन एक ही कलर की जो वेवलेंथ होती है उसको ये एब्जॉर्ब नहीं करता है, और वो कलर कौन सा होता है, ब्लू कलर होता है। तो इसलिए ये वाली जो लाइट रिफ्लेक्ट होके जाती है इसकी वेवलेंथ क्या होती है, ये ब्लू कलर वाले की जो वेवलेंथ होती है वो ब्लू कलर वाली सिर्फ होती है, ठीक है। बाकी जितनी भी वेवलेंथ होती हैं वो सारी एब्जॉर्ब हो जाती हैं, सिर्फ ब्लू कलर वाली आप बोल सकते हो कि एब्जॉर्ब नहीं होती है। तो इस वजह से आपको वो शर्ट ब्लू दिखती है, ठीक है। तो ये फिनोमेना होता है कि कोई भी चीज़ आपको अगर उस कलर की दिख रही है तो उसका मतलब ये होता है कि जो मटेरियल से वो बना हुआ है वो मटेरियल बाकी सारी कलर्स, बाकी सारी वेवलेंथ्स को एब्जॉर्ब कर ले रहा है, सिर्फ उस कलर की जो वेवलेंथ है उसको एब्जॉर्ब नहीं कर रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये जो शर्ट होती है ये डार्क क्यों दिखती है, ठीक है। इसके, इसके पीछे रीज़न होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, ठीक है। I am sure कि जो नाइन टेंथ या इलेवन ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट्स हैं उनको टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का कंसेप्ट पता होगा, उन्होंने ज़रूर सुना होगा, या रिफ्रैक्शन रिफ्लेक्शन जब पढ़ा होगा तो इसके बारे में पढ़ाया गया होगा। तो देखिए अभी क्या होता है, जब पानी गिर जाता है सरफेस पे तो ये देखिए एक और मीडियम बन जाता है, ठीक है। ये वाटर का मीडियम है, ये शर्ट का मीडियम है। तो अभी क्या होता है कि जब लाइट फ्रॉम सोर्स आती है और आपके शर्ट पे पड़ती है तो पहले क्या होता है कि मीडियम चेंज होता है, ठीक है। तो जो अभी क्या होता है कि जब मीडियम चेंज होता है तो लाइट क्या होती है, रिफ्रैक्ट करती है, ठीक है। तो जब लाइट इस सरफेस पे पड़ी, ठीक है, तो वो कुछ रिफ्रैक्ट हुई, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो जब रिफ्रैक्ट होके जब ये इसके शर्ट के पास पहुँची तो शर्ट क्या करेगा, शर्ट करेगा कि जो ये ब्लू कलर वाली शर्ट होगी वो सारी वेवलेंथ एब्जॉर्ब कर लेगा, बस ब्लू वाली को रिफ्लेक्ट कर देगा। तो ब्लू वाली रिफ्लेक्ट होके वापस से जब उस सरफेस पे जाएगी वाटर के सरफेस पे, तो क्या होगा कि वहाँ पे कई बारी क्या होता है कि आप बोल सकते हो कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है वो कई बार जो क्रिटिकल एंगल होता है, ये आपके फिजिक्स के कंसेप्ट हैं, आप पढ़ोगे तो आपको पता लगेगा, ठीक है। उससे बड़ा होने की वजह से लाइट क्या होती है, रिफ्लेक्ट कर जाती है। वो वो रिफ्लेक्ट करने के बाद वापस से जो आपका शर्ट का सरफेस है उस पर गिरती है। अब उस पर गिरने के बाद फिर से वो लाइट एब्जॉर्ब होगी और कुछ एमिट होगी। तो ऐसा करने से क्या होता है कि लाइट की इंटेंसिटी जो क्या होती है वो कम हो जाती है, ठीक है। और इसी की वजह से उतना पोर्शन आपको डार्क दिखने लगता है, ठीक है। तो ये इसीलिए ये जो पूरा फिनोमेना है वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से है कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से लाइट आप बोल सकते हो कि कई बार एब्जॉर्ब होती है, ठीक है, एक से ज़्यादा बार एब्जॉर्ब होती है, यहाँ पे दो बार एब्जॉर्ब हुई है, तो इस वजह से उतना पोर्शन, उस लाइट की इंटेंसिटी कम हो जाती है और वो वो उतना पोर्शन आपको डार्क दिखने लगता है। तो ये कंसेप्ट होता है, ये फिनोमेना इन्वॉल्व होता है आपके शर्ट जब किसी कोई आ, पानी गिरता है किसी ऑब्जेक्ट पे तो उतना उतनी जगह पे आपको डार्क ज़्यादा दिखता है, ठीक है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो गाइज़ आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।